हे गाईस, तो आज हम बनाने वाले बेस्ट आउट ओफ वेस्ट आइडिया इसके लिए मैंने लिए है कुछ कार्ट बोर्ट के टुकडे और इनको शेप में काट दिया है अब हम करेंगे इनको पेंट with the help of acrylic colors मैं वाल्स पर brown acrylic color apply कर रहे हूँ ऐसे creative ideas के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम इसमें detailing करेंगे detailing के लिए मैं white acrylic color का यूज कर रहे हूँ यहाँ पर मैंने zero number का round brush का यूज किया है तो हमारी detailing complete हो चुकी है अब मैंने लिया एक square cardboard जिस पर हमारा house बनेगा तो यहाँ पर मैं walls को stick करने के लिए favor bond का यूज कर रहे हूँ अब हम walls को step by step arrange कर लेगा और final look के लिए वीडियो को end तक जरूर देखी अब मैं लेरी हूँ एक west cardboard और इसका अपर लिए पर लोग मैं लगा लेयर में रिमूफ कर लूगा अब कार्ट बोट को प्रॉपरली कट करके मैं इसको कलर कर लूँगी और रूफ पे स्टिक कर लूँगा कार्ट बोट को वाइट कलर करके मैंने राउंड कर दिया है और अब हम इसे आज पिलर यूज करेंगा इसके उपर मैं लगा दूँगी कार्ट बोट का ही एक पीस अब मैं यहां पर ग्रास शो करने के लिए ग्रीन कलर दे रही हूँ और इस पर कुछ लाइट ग्रीन टेक्शर दे दूँगी जिससे ग्रास रियलिस्टिक लगे वाइट पेपर से मैंने सीडिया भी बना ली है अब मैं इसको कुछ स्ट्रिप्स लगा के इस पर फिनिशिंग का काम करते हूँ अब हम बनाएंगे क्यूट सा मीनी प्लैंटर सो इसके लिए मैंने ले लिया एक कार्डबोर पहले जैसे हमने इसे कलोर कोके राउंड किया था वैसी स्टेप हमें यहाँ पे फॉलो करने है मैंने इसमें कार्डबोर के पीसेज भर दिया है और इसमें मैं आइटिफिजल ब्लैंट स्टिक कर रहे हूँ नाव हम कुछ ग्रास पाउडर आट कर देंगे और प्लैंटर को लगा देंगे घर के एक साइड में इस तरह से हमारा एगर रेडी हो चुका है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो कमेंड करो शेर करो और चैनल पर नए हो तो सब्स्टाइब करो तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार